सो, भाई Kotak Neo एप्लीकेशन है ना, उसमें zero brokerage लगता है। मतलब आपको इंटरडे, लिक्विडिटी, कम्युनिटी कोई भी ट्रेडिंग कर रहे हो तो आपको zero brokerage लगेगा। बहुत अच्छा एप्लीकेशन है, बहुत अच्छा ब्रोकर है। वीडियो बहुत इन्फॉर्मेटिव होने वाला है क्योंकि मैं आपको उसी ब्रोकर में अकाउंट बता के बता बनाने वाला हूँ किस प्रकार से आपको प्रॉपर अकाउंट बनाना है उसमें। क्योंकि आपने तमाम वीडियो अगर देखी होंगी तो मैं वे लोग क्या करते हैं, आपको बीच में ही छोड़ देते हैं और बोल देते हैं कि आपको तीन दिन बाद अकाउंट बन जाएगा। बट उसके बाद भी आपको कम से कम दो तीन स्टेप होते हैं जिसमें एम पिन बनाना हो गया, आपको पासवर्ड क्रिएट करना हो गया, फिंगरप्रिंट लगाना हो गया, बहुत कुछ। तो मैं इस वीडियो में आपको अकाउंट बनाने के साथ साथ मतलब कंप्लीट जब तक वो ओपन नहीं हो जाता तब तक ये वीडियो चलने वाला है। वीडियो बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाला है। वीडियो को लाइक कर देना एंड गाइस चैनल में नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो चलते हैं अपनी स्क्रीन रिकॉर्डिंग की तरफ। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी, तो जैसे ही रहा वीडियो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, तो पहले वीडियो देख लें फिर आपको डिस्क्रिप्शन में जाना है एंड लिंक पर आपको क्लिक करना है। एंड जैसे ही आप लिंक पर क्लिक करोगे कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। तो आपको यहाँ पे नाम एंड मोबाइल नंबर डालने का आएगा। फर्स्ट आपको यही करना है। सो आपको अपना नाम को एंटर कर देना है एंड ध्यान रखें नाम आपको वही रखना है जो आपके डॉक्यूमेंट में हो, ठीक है। सो यहाँ पे मैंने नाम एंड मोबाइल नंबर डाला। इसके बाद मैं गेट ओटीपी पे क्लिक कर दूंगा। तो ओटीपी डालने के बाद कुछ इस तरीके से अगला स्टेप ओपन होगा जिसमें आपको बिगनर पे सिलेक्ट करना है कि आपका क्या एक्सपीरियंस है। इसके बाद यहाँ पे enter PAN details to continue लिखा हुआ है, तो आपको सबसे पहले पैन कार्ड डाल देना है, पैन कार्ड का नंबर एंड नीचे आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है। तो सबसे पहला स्टेप हमारे डॉक्यूमेंट्स में पैन कार्ड का लगेगा। तो अगर आपका पैन कार्ड नहीं है तो आप अपनी फैमिली में किसी का भी यूज कर सकते हो। सो यहाँ पे मैंने सब कुछ डाल दिया एंड इसको मैं कंटिन्यू कर दूँगा। एंड इसके बाद अगला स्टेप आएगा कि आपको आधार कार्ड से वेरीफाई करना है अगला स्टेप। सो इसको जस्ट मैं कंटिन्यू करूँगा एंड यहाँ पे अगले स्टेप के लिए मैं आ जाऊँगा। सो इस तरीके से लोडिंग लेने के बाद आप देख सकते हो कि आपका पहचान आपको कुछ इस तरीके से वेरीफाई करना है कि सबसे पहले आपको आधार कार्ड डाल देना है, यहाँ पे आधार कार्ड नंबर डालना है एंड नीचे कैप्चा हुआ लिखा हुआ है। सो इन सभी को आपको डाल देना है एंड इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। एंड इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपके जिस नंबर पर आपका आधार कार्ड लिंक है उस नंबर पर हमारा ओटीपी आएगा। सो आपको उस ओटीपी को यहाँ पे डाल देना है एंड इसके बाद इसको कंटिन्यू कर देना है। इसके बाद आपको सिक्स डिजिट का पिन बनाना है यहाँ पे। सो भाई बहुत सारे लोगों को याद नहीं रहता है, तो मैं आपको बता देता हूँ कि आपको किस तरीके से पिन बनाना है। जैसे मुझे यहाँ पे याद नहीं है क्योंकि मैं किसी और का बना रहा हूँ। सो यहाँ पे मैं इसको फॉरगेट कर रहा हूँ, तो आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है जो आपके आधार कार्ड में हो, उसी डेट ऑफ बर्थ को डालना है, ठीक है। तो बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता है कि मेरा पिन क्या है, तो आपको फॉरगेट ही करना पड़ेगा। सो यहाँ पे आपको जस्ट अपनी सबसे पहले डेट ऑफ बर्थ डाल देनी है, इसको कंटिन्यू कर देना है।
एंड अगला स्टेप में आपको यहाँ पे अपना अब पिन बना लेना है, तो आप अपना पिन कोई भी बना सकते हो जो आपको याद रहे। इसके बाद आप इसको आपको अलाउ कर देना है। सो कुछ इस तरीके से आपको अलाउ करने के बाद अगला स्टेप में आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके से आया डिटेल। अब आपकी कोई डिटेल अगर मिसिंग है तो यहाँ पे आप एडिट कर सकते हो, चाहे वो एड्रेस हो, चाहे वो फादर मदर का नेम हो या फिर आपका नेम। सो यहाँ पे आप उसको एडिट कर सकते हो अगर मिसिंग है। इसके बाद इसको कंटिन्यू करेंगे तो नॉमिनी का आएगा कि आपको नॉमिनी डालना है, तो मैं इसको नहीं डालूंगा, नीचे वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके कंटिन्यू कर दूंगा। एंड अगले स्टेप में कुछ इस तरीके से आएगा कि आपको अपना ईमेल डाल देना है। सो मोबाइल नंबर पर मेरी जितनी भी ईमेल है वो सारी ईमेल यहाँ पे आ जाएंगी। सो आप देख सकते हो इतनी सारी मेरी ईमेल है। अब मैं इसमें कोई भी ईमेल चॉइस कर लूँगा, ईमेल आपका कोई भी हो सकता है। ओके, सो इसको मैं कंफर्म कर दूंगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हो कि आप सिंगल हो या मैरिड हो, ए आया तो यहाँ पे मैरिड पे क्लिक करूँगा मैं, क्योंकि जिसका अकाउंट बना रहा हूँ तो वो मैरिड है। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपकी ऑक्यूपेशन क्या है, आप बिजनेसमैन हो, आप स्टूडेंट हो, आप हाउस वाइफ हो, कौन हो। सो यहाँ पे मैंने बिजनेस सेलेक्ट किया। अधिकांश आप सिचुएशन में आप स्टूडेंट को सिलेक्ट कर सकते हो। अब यहाँ पे आपकी सैलरी कितनी है तो यहाँ पे लेस देन वन लाख आप डाल सकते हो कि एक लाख से कम है। ओके, अब आपको यहाँ पे बैंक सेलेक्ट करना पड़ेगा कि आपका कौन सा बैंक है। सो यहाँ पे एस बी I select करूँगा क्योंकि एस बी आई है। ओके, सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आ चुका। मैंने एस बी I को सिलेक्ट करके बाद इसको मैं कंटिन्यू कर दूंगा और ऑटोमेटिक ही हमारा बैंक यहाँ पे वेरीफाई होगा। और आप देख सकते हो कि कुछ इस तरीके से आ गया अकाउंट नंबर डालने के लिए। सो आपको अकाउंट नंबर डाल देना है, दो बार अकाउंट नंबर डालना है। सबसे पहले account number and confirm account number. Okay, इसके बाद प्रोसेसिंग होगा, कंटिन्यू कर देना है आपको अकाउंट नंबर डालने के बाद। अगले स्टेप में आपको सेल्फी को कैप्चर करना है एंड आपको अपने सिग्नेचर को अपलोड करना है। सो, सबसे पहले आपको मैं सेल्फी पे यहाँ पे अलाउ करके अपनी सेल्फी को यहाँ पे डाल देना है एंड दूसरे नंबर पर आपको सिग्नेचर को अपलोड कर देना है। नीचे वाला F N O segment optional है तो उसको आप बाद में भी फिल कर सकते हो। इसके बाद मैं इसको कंटिन्यू करूँगा। सो अगला स्टेप आएगा आपको पेमेंट वाला, तो कुछ इस तरीके से वो ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे पेमेंट के लिए आएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि 99 का रिचार्ज है, बट यहाँ पे आपके में शो हो सकता है 299 का, क्योंकि मैंने जिस अकाउंट का ये मैं ओपन कर रहा हूँ अकाउंट वो 30 से ज़्यादा है। अब वो ज़्यादा है सो 30 से वो प्लान जो हमारा 299 वाला है वो ओनली यूथ के लिए है, 30 से कम उम्र वाले के लिए। अगर कोई व्यक्ति 30 से ज़्यादा है तो उसको 99 का ही करना पड़ेगा और उसको बीस रुपये ब्रोकरेज लगेगा। सो मैं इस अकाउंट से ट्रेडिंग नहीं करने वाला, मैंने जस्ट आपको बताने के लिए ही मैं अकाउंट ओपन कर रहा हूँ। सो मैं 99 वाले को चॉइस करके इसको पेमेंट कर दूंगा। सो यहाँ पे मैंने 99 वाले पे क्लिक किया। ओके, आपके में 299 वाला आएगा, आप वो करना क्योंकि आपको ब्रोकरेज फ्री चाहिए। यहाँ पे इसको आपको कंटिन्यू कर देना है। ओके, जो भी आपका आए तो इसको सेलेक्ट करके मैं इसको कंटिन्यू कर दूंगा।
इसके बाद इसको मैं कंटिन्यू कर दूंगा एंड यहाँ पे आ गया यूपीआई एंड नेट बैंकिंग। आपको यूपीआई को सिलेक्ट कर लेना है एंड यहाँ पे अपनी यूपीआई डाल देना है। तो आप फ़ोनपे में जाकर प्रोफाइल में जाकर क्यूआर रहता है, उसी के नीचे यूपीआई लिखी रहती है, सो आपको उस यूपीआई को यहाँ पे एंटर कर देना है। इसके बाद कंटिन्यू करोगे तो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आएगा। तो आपका फ़ोन पे पे ऊपर नोटिफिकेशन आएगी, तो आप फ़ोन पे ओपन करोगे या फिर ऊपर नोटिफिकेशन आ जाएगी पे के लिए, सो आपको उधर से पे कर देना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने पेमेंट कर दिया है एंड इस पेज को मैंने दोबारा ओपन किया, सो थोड़ा सा लोडिंग लेगा एंड ऑटोमेटिक ही इस वाले पेज हमारा स्किप हो जाएगा एंड हमारा अगला नेक्स्ट पेज है जो वो ओपन हो जाएगा। एंड अगला पेज हमारा पेमेंट का ही आएगा, ट्रांजैक्शन आईडी, तो इसको कंटिन्यू कर देना है। अब आप देख सकते हो कुछ इस तरीके से ऑप्शन आया, सो आपको इसको डायरेक्ट अगले कंटिन्यू कर देना है। Proceed to Aadhaar e sign पे आपको क्लिक कर देना है। अब आपका आधार कार्ड से ई साइन करना पड़ेगा। सो जस्ट अगला पेज हमारा जो ओपन होगा वो आधार कार्ड से रिलेटेड होने वाला है, उसमें आधार नंबर एंड ओटीपी लगेगा। आपको पहले भी लग चुका है बट अब आपको आधार कार्ड से दोबारा आपको वेरीफाई करना पड़ेगा, ई साइन होगा। सो यहाँ पे अगला स्टेप हमारा ओपन हो चुका है, आपको ऊपर क्लिक कर टिक कर देना है एंड नीचे आपको आधार नंबर डाल के गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। तो अब आपको यहाँ पे ओटीपी डाल देना है। सो वन टाइम पासवर्ड जो आएगा उसको मैं डाल दूंगा। एंड गाइज ई साइन वाला हमारा आधार कार्ड का स्टेप आपको दो से तीन बार हो सकता है करना पड़े, तो ये आप कर देना, क्योंकि मुझे भी यहाँ पे तीन बार करना पड़ा था। सो आपको कम से कम तीन बार हो सकता है करना पड़े, तो कर देना, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। एंड तीन बार के बाद मैं डायरेक्ट ओपन कर लेता हूँ किस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। सो अगला स्टेप कुछ इस तरीके से ओपन होगा एंड यहाँ पे आप देख सकते हो कि आपका अकाउंट का जो पहला स्टेप कंप्लीट हो गया है। स्टेप टू में आपका अकाउंट है जो वेरिफिकेशन के लिए गया है, जिसमें आपको कम से कम बहत्तर घंटे भी लग सकते हैं, लेकिन अधिकांश से अगर आप सुबह अकाउंट ओपन करते हो तो शाम को ओपन हो जाता है। कम से कम आपको चार पाँच घंटे में ही ओपन हो जाता है, आपको मेल आ जाएगा जो भी आपने मेल यहाँ पे डाली थी। सो आप देख सकते हो कि स्टेप टू पर हमारी घड़ी लगी हुई है। इसके बाद आपको प्ले स्टोर से आप चाहो तो ऐप को डाउनलोड कर लें Kotak Neo को। अब आप यहाँ पे आप देख सकते हो स्टेप वन पर आपके डॉक्यूमेंट्स हैं। सो आप अगर उस पर क्लिक करोगे तो आपका सारा डॉक्यूमेंट्स का जो फॉर्म अभी आपने फिल किया फॉर्म के रूप में आ जाएगा। जब भी आप करते रहे, यहाँ पे आप देख सकते हो आ चुका है। सो कुछ इस तरीके से अब आपको ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार घंटा लग, लगेगा एंड आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा और आपके में मेल आ जाएगी। तो समथिंग चार पाँच घंटे बाद यहाँ पे हमको कुछ इस तरीके से ईमेल आएगी जिसमें लिखा हुआ होगा कि आपको अकाउंट को सेटअप करना है, तो डाउनलोड now लिखा हुआ है। तो आपको क्या करना है, प्ले स्टोर से Kotak Neo एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है। सो यहाँ पे डाउनलोड now पे आप जैसे ही क्लिक करोगे तो डायरेक्ट आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा, या फिर आप प्ले स्टोर को ओपन करके Kotak Neo ऐप को डाउनलोड कर सकते हो।
सो, जैसे ही आप ऐप को ओपन करोगे तो कुछ इस तरीके से इंटरफेस ओपन होगा। तो आपको account setup login and open an account लिखा हुआ है। सो आपको क्या करना है, अकाउंट को सेटअप करना है। तो ये सब आपको बैक कर देना है एंड अकाउंट सेटअप वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। सो मैं इस पर क्लिक करूँगा अकाउंट सेटअप पे एंड यहाँ पे आपको क्या करना है, आपको अपना मोबाइल नंबर डाल देना है, जो भी आपने मोबाइल नंबर से अकाउंट खोला है। एंड यहाँ पे पैन कार्ड नंबर डाल देना है। सो यहाँ पे मैं पैन कार्ड नंबर डाल दूंगा एंड पैन कार्ड नंबर डालने के बाद आप जैसे ही प्रोसीड पे क्लिक करोगे तो आपको सब कुछ पता चल जाएगा आपको क्या करना है। सो मैं प्रोसीड पे क्लिक करूंगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि ईमेल में आपको एक रजिस्ट्रेशन ईमेल आईडी आपको सेंड कर दी गई है। तो आपको अब ईमेल पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको सेटअप अकाउंट न्यू अकाउंट पे क्लिक करना होगा। ईमेल पे आपको ओटीपी आएगा, ओटीपी से वेरिफिकेशन होगा। इसके बाद आपको पासवर्ड बनाना पड़ेगा एंड आखिरी में आपको एक एम पिन बनाना पड़ेगा। एम पिन जब आप ऐप्स खोलते हो ना तब आपको एम पिन की ज़रूरत पड़ती है। सो आपको अपनी ईमेल को ओपन कर लेना है। जो भी ईमेल आपने जब आईडी बनाते टाइम डाली थी तो उस ईमेल को आपको ओपन कर लेना है। सो यहाँ पे आप देख सकते हो कि आ चुका हमारा Kotak Neo से एक मेल। आप इस पर क्लिक करोगे तो सेम वही स्टेप आएगा कि setup your Kotak new account आ गया और आप देख सकते हो यहाँ पे स्टेप यहाँ पर भी होगा। सो आपको जस्ट यहाँ पे सेटअप your bank यहाँ पे इस पर क्लिक कर देना है एंड इस पर आप जैसे ही क्लिक करोगे सो अगला स्टेप हमारा होगा कि आपका जो मोबाइल नंबर है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी की से वेरिफिकेशन होगा। सो आप देख सकते हो ओटीपी आ चुका है। इसके बाद यहाँ पे आपको पासवर्ड को क्रिएट कर लेना है। तो भाई ये एम पासवर्ड होगा, जब आप लॉगिन करोगे तो आपको ये पासवर्ड की नीड पड़ेगी। सो यहाँ पे आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बना लेना है जिसमें एक एट द रेट लगा देना। आप कोई भी पासवर्ड बनाओ उसमें एट द रेट और एक स्मॉल लेटर और एक कैपिटल लेटर, कुछ इस तरीके से आपको पासवर्ड बनाना है जो कम से कम छः अंकों का हो। इसके बाद आपको अपना एक एम पिन बना देना है। तो एम पिन यहाँ पे आप देख सकते हो छः अंकों का एम पिन बनाना है। दो बार आपको एम पिन डाल देना है। तो यहाँ पे मैं ऊपर और नीचे दोनों बार एम पिन सेम डाल दूंगा एंड यहाँ पे लिख दूंगा सेट एम पिन पे यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। सो यहाँ पे मेरा फाइनली अकाउंट हो चुका है। अब आप चाहो तो अपना मोबाइल का फिंगरप्रिंट भी इनेबल कर सकते हो, तो आपको एम पिन डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आप फिंगरप्रिंट को यहाँ पे इनेबल कर दोगे। सो इसको चाहो तो आप स्किप कर सकते हो, नहीं तो आप यहाँ पे इनेबल कर सकते हो। यहाँ पे आप देख सकते हो अकाउंट सेटअप कंप्लीट एंड इसको आप प्रोसीड करोगे तो हमारा फाइनली यहाँ पे ऐप्स हमारा ओपन हो चुका है एंड यहाँ पे लिखा गया है your account is almost ready. बस अब आप इसमें स्टॉक को बाई सेल option trading कर सकते हो अगर आपने अकाउंट बनाते टाइम सेगमेंट को फिल किया है, नहीं तो आपको सेगमेंट फिल करने की ज़रूरत पड़ेगी। अगर आप ऑप्शन में ट्रेडिंग ना कर पाओ और आपको सेगमेंट वाला डेरिवेटिव्स वाला ऑप्शन आए तो मैं आई बटन पे वीडियो दे दे रहा हूँ, तो आप उस वीडियो को देख लें कि आपको सेगमेंट किस तरीके से फिल करना है। सो आप देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा अकाउंट फाइनली सेटअप हो चुका है। तो भाई कैसी लगी वीडियो कमेंट में बता देना गाइज, अच्छी लगी वीडियो तो यार लाइक कर देना, और कोई भी डाउट हो ना तो आपको डिस्क्रिप्शन में मेरे Instagram की लिंक मिल जाएगी, उधर आप मेरे को डायरेक्ट डीएम कर सकते हैं, फॉलो कर सकते हैं, या फिर आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, तो आपकी डाउट को मैं अगले वीडियो में दे दूंगा। तो अगले वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।